नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से Paper Cutting. देखिए, जो लोग कुछ भी नहीं जानते वो भी ब्लाउज बना लेंगे अगर आप अच्छे से पेपर को कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, जैसे हम ब्लाउज बनाते हैं तो सबसे पहले हमें एक पेपर लेना है। तो देखिए, आप लोग कमेंट करते हैं कि आप बहुत कठिन बता रहे हैं, तो देखिए ये कठिन नहीं है, ये बहुत सरल है, इस तरीके से कोई नहीं बताता है। तो देखिए, एक आपको पेपर लेना है और सबसे पहले तो आपको अपनी लंबाई का निशान लगाना है। तो जैसे यहाँ पे हम ब्लाउज की लंबाई ले रहे हैं चौदह इंच, यानी कि हमें तेरह इंच की लंबाई रखनी है, तो चौदह इंच पे हम निशान लगा लेंगे। अब देखिए, यहाँ पे आपकी जितनी भी लंबाई है उसमें आपको एक इंच बढ़ाना है। तो यहाँ पे मेरे ब्लाउज की तेरह इंच की लंबाई, तो मैं यहाँ पे चौदह इंच ले रही हूँ। अगर आपकी चौदह इंच की लंबाई है तो आपको पंद्रह इंच लेना है। तो यहाँ पे देखिए, फिर आपको लेना है शोल्डर। अगर आप छोटा गला बना रहे हैं, डीप गला बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच का शोल्डर लेंगे। अगर आप छोटा बना रहे हैं तो छः इंच का। तो हम यहाँ पे छः इंच का शोल्डर ले लिया। अब यहाँ पे लगाएंगे हम अपना फिटिंग का निशान। तो जैसे हमारी चालीस चेस्ट है तो दस इंच पे लगाएंगे, छत्तीस है तो नौ इंच पे। तो यहाँ पे जितनी भी चेस्ट है उसके हिसाब से हमें निशान लगाना है। अब देखिए, सबसे आसान और सरल तरीका, छः इंच के आपको लेने हैं आरोमन। अब हमें यहाँ पे गुंजाइश लेनी है, तो डेढ़ इंच की हम लेंगे यहाँ पे गुंजाइश। अगर आप दो इंच की लेना चाहें तो दो इंच की भी ले सकते हैं। आधा इंच की दूरी रख के आपको ऐसे इंची टेप को रखना है और निशान लगाना है। गले की चौड़ाई हम रखेंगे यहाँ पे दो इंच, ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी है। गले की लंबाई हम यहाँ पे लेंगे सात इंच। अब देखिए, यहाँ पे हमारी ये बीच की प्लेट आ पीछे का है। सबसे पहले हम यहाँ पे गले का कटिंग करेंगे। अब देखिए, आप लोग कमेंट करें कि हमारी एक बार में फिटिंग नहीं आती, तो देखिए ऐसा नहीं है, एक बार में थोड़ा गलत हो जाता है तो फिर दोबारा भी आप सिलाई लगा सकते हैं। अभी आप थोड़ा सीख रहे हैं तो इसी तरीके से आएगी फिटिंग, एक बार में नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, हमारा पीछे का पल्लर कट गया है। अब हमें कपड़े पर कटिंग करना है। तो सबसे पहले हम अस्तर पर कटिंग करेंगे, मेन चीज़ है हमारी अस्तर। तो यहाँ पे देखिए, हमें कपड़े की लंबाई लेनी है। तो कपड़े की लंबाई हमारी है पूरी साढ़े पंद्रह इंच, तो चलेगा। तो इस तरीके से हम कपड़े को ऐसे डबल करके रखेंगे इस तरीके से। अब देखिए, हमने चौड़ाई तो बराबर ले ली, अब हमें करना है छोटा बड़ा।
अब देखिए हमने कपड़े को छोटा बड़ा कर लिया। अब इसको हमें ऐसे रखना है। अब इसको हटा देंगे। यहाँ पे शोल्डर जुड़े हुए हैं तो इनको करेंगे अलग। अब इसमें से निकालेंगे हम पीछे का पल्लर अलग। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा कपड़ा छोटा है वो हमारा पीछे का है, जो बड़ा है एक इंच वो हमारा आगे का है। अब देखिए ये हमारा आगे का पल्लर है। अब देखिए हमें कुछ नहीं करना, आधा इंच यहाँ पे हमें आरूमल का कटिंग करना है। और अब लगाएंगे हम यहाँ पे तीरे का निशान। तो तेरह इंच पे हम लगा लेंगे तीरे का निशान। अभी आप कहोगे तेरह इंच का ब्लाउज बनाएंगे तो तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। तो देखिए जब हम इसको सिलेंगे ना, तीरे को लगाएंगे, प्लेट डालेंगे तो हमारा एक इंच कपड़ा कम हो जाएगा। एक इंच हमें ऐसे लेना ऊपर की साइड। अब यहाँ पे लगाना है हमें टक्स का निशान। तो साढ़े नौ इंच पे हम टक्स का निशान लगाएंगे। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो नौ इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा या दस इंच, हमें इस तरीके से अपना फिटिंग का कपड़ा निकालना है। अब देखिए किसी ने कमेंट किया है कि हमारी चेस्ट है तीस, उसका तीरा हम कैसे काटें। चेस्ट से कुछ नहीं है, अगर आपकी चेस्ट है अट्ठाईस तो उसका तीरा कैसे काटे। तो देखिए वो तो हो गई चेस्ट। अब हमें तीरे का निशान इस तरीके से लगाना है जैसी हमारी लंबाई है ब्लाउज की, जैसे हम बच्ची का ब्लाउज बना रहे हैं तो उसकी लंबाई हम ज़्यादा से ज़्यादा तेरह या बारह इंच की रखेंगे, तो उसमें हमें तीरे लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम फिर भी तीरा लगाएंगे तो उसमें हम दो इंच का तीरा लगाएंगे। तेरह इंच की लंबाई है तो बारह इंच पे कटिंग कर लेंगे। फिर उसके बाद क्या है, जब हम बारह इंच की यहाँ पे ऊपर कटिंग करते हैं ना, तो यहाँ पे हम प्लेट डालेंगे, ऊपर शोल्डर में कपड़े को दबाएंगे, यहाँ पे जोड़ेंगे तो वो हमारा साढ़े दस या ग्यारह इंच का ऊपर का पार्ट हो जाएगा। तो उसमें हम दो इंच का तीरा आराम से लगा लेंगे। इसी तरीके से आपको तीस चेस्ट का बनाएंगे तो जैसे आपकी लंबाई है चौदह इंच तो आप यहाँ पे लगा लें तेरह इंच पे निशान। अगर आपकी तेरह इंच की लंबाई है तो आप यहाँ पे बारह इंच का निशान लगा लें। निशान लगाने से क्या है कि फिर आप प्लेट डालोगे, तीरे को जोड़ोगे तो वो छोटा हो जाएगा, तो आराम से आपका यहाँ पे दो इंच का तीरा आ जाएगा। अब देखिए नीचे की जो प्लेट है हमारी वो नौ इंच है हमारा यहाँ पे फिटिंग का कपड़ा। नौ इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा साढ़े चार इंच, ये हो जाएगी हमारी प्लेट। दो इंच की रखनी है हमें यहाँ पे दूरी, एक निशान यहाँ पे।
अब देखिए हमारा ज़्यादा पेपर भी नहीं ख़राब हुआ और आगे और पीछे के दोनों पल्लर निकल आए। अब वैसे मैंने दो तरीके से पहले भी बताई, अलग बताया, यहाँ पे मैंने अलग बताया है क्योंकि मैं हमेशा आसान और सरल तरीका बताती हूँ। यहाँ पे हमें छोटा करना है, आधा इंच तीरा। जब हम यहाँ पे प्लेट डालेंगे ना तो ये तीरा छोटा होना चाहिए, तो पहले से ही हम थोड़ा सा काट लेंगे, जो हम यहाँ पे पीछे की साइड काटेंगे। ये हो गया हमारा तीरा। अब देखिए अब हमें बाजू के लिए अस्तर चाहिए, अस्तर इस तरीके से रखेंगे। अब हमें देखनी है इसकी चौड़ाई। इसकी जो चौड़ाई है वो है साढ़े पंद्रह इंच, कपड़े की लंबाई है ग्यारह इंच। तो यहाँ पे हम ऐसे करके डबल करेंगे तो छोटी आ रही है। तो यहाँ पे देखिए हम इस तरीके से डबल करेंगे क्योंकि हमें चौड़ाई चाहिए। अब यहाँ पे कितनी आ रही है इसकी चौड़ाई, नौ इंच। अब हम अपनी लंबाई लेंगे तो यहाँ पे हम सात इंच की बाजू रखेंगे तो आठ इंच पे निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच, इसको हमें ऊपर की साइड ऐसे लेके जाना है। तीन इंच यहाँ से लिया, उसको हमें ऐसे निशान लगाना है। यहाँ पे हमारा जो कटिंग का कपड़ा है उसको हमें ऐसे रखना है। अभी हमारी बाजू हो जाएगी इस तरीके से। अब देखिए मेन कपड़ा है तो मेन कपड़े को तो आप काट ही लोगे। यहाँ पे हमें क्या करना है, कपड़ा हमें डबल करके रखना है। ये देखिए डबल है, ये हो गया हमारा आगे का पार्ट। अब यहाँ पे हमारा एक तीरा आ जाएगा। साड़ी का कपड़ा हमें थोड़ा सा बड़ा ही काटना है।
अब देखिए यहाँ पे बॉर्डर लगा हुआ है, इसको हमें ऐसे करके डबल करके रखना है। अब देखिए जो हमारी बाजू है उसको हमें ऐसे बीच में रखना है, क्योंकि हम एक साइड अगर लगाएंगे ना तो एक साइड बॉर्डर फिर हमारा ऐसे करके रखेंगे, दोनों साइड लगाएंगे हम यहाँ पे टुकड़ा। अगर हम एक साइड लगाएंगे तो फिर हम ये बॉर्डर को निकाल लेंगे, अलग से लगा लेंगे। तो देखिए इसको हमें ऐसे डबल भी कर लेंगे, जब बॉर्डर निकाल लिया हमने तो हमें जोड़ भी नहीं लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारी ये बाजू हो गई इस तरीके से, हमें जोड़ भी नहीं लगाना पड़ा। अब देखिए इस तरीके से बाजू आ जाएगी। अगर हम बॉर्डर को नहीं निकालते फिर हमें जोड़ लगाना पड़ता। अब हमें गले में पाइपिंग लगानी है तो कपड़े को हमें ऐसे करके तिरछा करना है। एक इंच की हमें पट्टी लेनी है। इस तरीके से हम पट्टियों को जोड़ेंगे, देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे हम सारी पट्टियों को ऐसे ही जोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से आपको Paper Cutting बताई है। ये आगे के पार्ट है और ये पीछे का, और इसी तरीके से आप पीछे का एक पल्ला निकाल के कितने भी ब्लाउज की कटिंग कर सकते हैं, किसी साइज का भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं पूरी कोशिश करती हूँ आपको आसानी से सिखाने की, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। हाँ, कुछ सीखना है, पूछना है, कोई चीज़ नहीं आ रही है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, मैं आपकी सारी कमेंट पढ़ती हूँ। जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।